नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि जिंदी सैशे का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, जिंदी सैशे को कैसे लेना चाहिए, और जिंदी सैशे की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भ कांपोजीशन कॉलेकलसिफेरोल 60,000 इंडिनाशनल यूनिंट होता है, व टामिन D3 को को ब्ल कालेकेलसिफेरोल के नाम से भी जाना जाता है, जिंदी सैशे का उप्योग शरीर में विटामिन दी की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है, विटामिन D शरीर में कैलçियम के अवशोशन में मदद करता है, शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, क्योंकि विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है, और शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है जिसकी वजह से शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है हमारे शरीर में दातों और हड्डियों को मजबूर बनाए रखने के लिए कैल्शियम के साथ साथ विटामिन दी भी बहुत ही जरूरी होता है हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और द केल्शियम लेने लग जाता है, जिसकी वज़ा से धीरे धीरे हडियां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं केल्सियम और विटामिन-D की कमी की वज़ा से दांत की जड़ें कमझोर हो जाती है. और दांत भंगुर होकर तोटने लगते हैं और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है या लंबा समय लग सकता है बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है और शरीर में कैल्शियम और विटामिन D की कमी होने पर शरीर की हड्डियों और जोरों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है इसके अलावा ओस्टियो मालिसिया होने पर औस्टियो पॉरोसिस होने पर या बच्चों में रिकेट्स होने पर भी डॉक्तर जिंडी सैशे को लेने की सला दे सकता है रिकेट्स होने पर बच्चों की हड्डिया कमजोर होकर तेरी मेरी हो जाती है और ओस्टियो मालिसिया होने पर हड्डिया कमजोर हो जाती है और शरीर के जोड़ों हड्डियों व मासपेशियों में दर्थ रहने की समस्या हो जाती है किडनी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में कैल्शियम और विटामिन D की कमी को होने से रोकने के लिए भी डॉक्तर जिन्दी सैशे को लेने की सला दे सकते हैं मा का दूद पीने वाले छोटे बच्चों में विटामिन D की कमी हो सकती है क्योंकि मा के दूद में विटामिन D की मात्रा बहुत कम होती है। इसलिए मा का दूद पीने वाले बच्चों में विटामिन D की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्टर विटामिन D और कैल्शियम की ड्रॉप्स दे सकता है। दोस्तों अगर आपको विडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या विडियो को लाइक करना वर चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। Sides Effects की बात करें तो वैसे तो सही डोज में जिन्दी सैशे को लेने पर ज्यादा तर व्यक्तियों में जिन्दी सैशे की वज़ से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन यदि किसी व्यक्ति को जिन्दी सैशे को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए. ज्यादा डोज में जिन्दी सैशे को लेने की वज़े से शरील में विटामिन D और कैल्शियम का स्तर अधिक हो सकता है, अब हम दिसकस करेंगे कि जिन्दी सैशे को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है, जिन्दी सैशे को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खा के बाद भी लिया जा सकता है जिंडी सैशे को शाम के समय दूद में मिला कर लेना रेक्मेंडेड होता है आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर जिंडी सैशे को सप्ता में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं और 8 सप्ता तक लगात लेने की सलाह दे सकते हैं जिंडी सैशे की डोज उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको जिंडी सैशे को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए अब हम डिसक और टेस्ट के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ज्यादा हाई डोज में विटामिन दी को लेना रेक्मेंडेड नहीं है इसलिए जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कम डोज में विटामिन D के सप्लिमेंट्स लेने की सला दे सकता है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए जिंडी सैशे को लेना रेक्मेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका जिंडी सैशे से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।